नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में दो बार चतुर्थी तिथि आती है, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली चतुर्थी को Vinayaka chaturthi के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि Vinayaka chaturthi के दिन भगवान गणेश की पूजा अर्चना करने से सभी प्रकार के संकट दूर होते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में अधिक मास Vinayaka chaturthi कब है, 21 या 22 जुलाई को शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, पूजा की विधि क्या है, पूजा का समय क्या रहेगा और करना न भूले बस एक काम। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी Vinayaka chaturthi व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। यदि आप आर्थिक समस्या से परेशान हैं तो Vinayaka chaturthi के दिन घर पर चौमुखी दीपक जलाना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है। Vinayaka chaturthi के दिन व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ पीले या लाल रंग के वस्त्र धारण करें। व्रत का संकल्प लें। उसके पश्चात भगवान गणेश की पूजा आरंभ करें। इसके पश्चात भगवान गणेश को धूप, दीप, नैवेद्य, फल, फूल, दुर्वा आदि अर्पित करें। आटा वाला नारियल अर्पित करें। मोदक या लड्डुओं का भोग लगाएं। गणेश के मंत्रों का जाप करें। गणेश चालीसा का पाठ करें। Vinayaka chaturthi व्रत की कथा को पढ़े या सुने। भगवान गणेश को भोग लगाए। भगवान गणेश की आरती करें। साल 2023 में अधिक मास Vinayaka chaturthi 21 जुलाई 2023 दिन शुक्रवार को है। सूर्योदय होगा सुबह पाँच बजकर छत्तीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम के सात बजकर उन्नीस मिनट पर। पूजा का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर पाँच मिनट से दोपहर एक बजकर पचास मिनट तक। वर्जित चंद्र दर्शन का समय रहेगा सुबह आठ बजकर उनतीस मिनट से रात के नौ बजकर पैंतालीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी दो घंटे पैंतालीस मिनट की। श्रावण शुक्ल चतुर्थी तिथि का आरंभ होगा इक्कीस जुलाई की सुबह छह बजकर अट्ठावन मिनट पर और समाप्ति होगी बाईस जुलाई की सुबह नौ बजकर छब्बीस मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।